ओके, नेक्स्ट एक एक और चीज़ बात कर लेते हैं। अगर हमने किसी चीज़ को रोटेट करवाना हो वो कैसे पॉसिबिलिटी है। इन सबको मैं लेयर्स को डिलीट करता हूँ सेलेक्ट करके। बेसिकली डिलीट आपने डिलीट डिलीट बटन से नहीं करना। अगर मैं क्लिक कर डिलीट बटन दबाऊंगा तो ये लेयर डिलीट हो जाएगी, फ्रेम डिलीट नहीं होंगे। तो फ्रेम के लिए आप सेलेक्ट करिएगा और नीचे बटन बना हुआ डिलीट का, उस पर क्लिक करें तो ये फ्रेम डिलीट होंगे। ठीक है, मैं कंट्रोल जी करता हूँ, वापस लेयर आ गई और अब मैं इसको फ्रेम को डिलीट कर देता हूँ। ओके, अच्छा एक छोटी चीज़ है कि अगर हमने रोटेट करना हो इसके अंदर डिफरेंट शेड्स को, तो मैं इसमें ग्रेडियंट लगा लेता हूँ। इसमें क्लिक किया, ओके, हम इस पर सिलेक्ट करते हैं और ग्रेडियंट, ओके। अब मेरे पास ग्रीन शेड और रेड शेड का ग्रेडियंट लगा हुआ है। अब मैंने इसको रोटेट भी करना है और मूव भी करना है, तो क्या करना पड़ेगा, इस पर क्लिक किया, मैं बैकग्राउंड हाइड कर देता हूँ, मैं एक और न्यू सीक्वेंस बनाता हूँ, इसको मैं यहाँ पे ले आता हूँ। अच्छा, अब मैं अगर कंट्रोल टी से रोटेट करने की कोशिश करता हूँ तो क्या होगा, इसमें भी चेंज रोटेट हो गया और लेकिन वो फर्स्ट फ्रेम पे भी रोटेट हो जाएगा। मतलब फर्स्ट फ्रेम में ग्रीन शेड थोड़ा सा वो 45 एंगल पे रोटेट हो चुका हुआ है। तो अगर रोटेशन पे काम करना हो तो क्या करना पड़ेगा, आपको इसकी डुप्लीकेट लेयर बनानी पड़ेगी। मतलब कंट्रोल जे प्रेस किया, डुप्लीकेट लेयर बना ली, लेयर वन, लेयर टू। लेयर वन पे ये सिंपल लेयर है, लेयर टू पे के हम लेयर टू को उठा के हम यहाँ पर रख देते हैं और कंट्रोल टी से साथ रोटेट कर देते हैं। ओके, ठीक है। अब मतलब इस लेयर के अंदर ये रेड नीचे है और ग्रीन ऊपर है, इसके अंदर रेड ऊपर आ गया और ग्रीन नीचे आ गया। अब लेकिन अब हमने क्या करना है, इनको वन बाय वन शो करवाना है। मतलब मैं इस फ्रेम को डिलीट करता हूँ। अब मैं इसका एक ट्विंस फ्रेम बनाया, क्रिएट डुप्लीकेट। अब फर्स्ट के अंदर, फर्स्ट फ्रेम के अंदर हम सेकंड को हाइड कर देते हैं, मीन टू से नज़र ही नहीं आ रहा। और सेकंड फ्रेम के अंदर हम फर्स्ट को हाइड कर देते हैं। ठीक है, मतलब मैंने सेकंड को व्यू कर लिया और फर्स्ट को हाइड कर लिया। अब इसको हम प्ले करते हैं तो अभी दो डबल शेड आना शुरू हो जाएंगे।